10 से 15 साल में आप करोड़ों रुपए बना सकते हैं। या sip में इन्वेस्ट करें, शेयर मार्केट में ट्रेड ना करें। और अगर शेयर मार्केट में भी आप करते हैं तो निवेश करें कहाँ और ऐसी कौन सी जगह जहां पर कोई रिस्क ना हो। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Dr. Amit Maheshwari और आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इन्फॉर्मेटिव video में। फ्रेंड्स, वो बड़े बुजुर्गों ने कहा है ना कि अपना पैसा जब तक कहीं मत लगाओ जब तक आपको विश्वास ना हो जाए कि यहाँ पर पैसा आपका सुरक्षित है। और अगर कहीं पैसा लगाओ भी तो वहाँ अच्छा इंटरेस्ट आना चाहिए या अच्छी रिटर्न आपके पास आनी चाहिए। इसी बात को हम बचपन से फॉलो करते आए हैं और हम हमेशा ये चाहते हैं कि हमारा पैसा एकदम सेफ रहे। लेकिन कई बार हमें पैसे को बढ़ाने के लिए बहुत अधिक नॉलेज की ज़रूरत होती है और नॉलेज के अभाव में हम ये नहीं समझ पाते कि हमें पैसा कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए। तो आज इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं, Make Money Without Knowledge. बिना नॉलेज के पैसा कैसे कमाएं, पैसे से पैसा कैसे कमाएं और पैसे को सही तरीके से निवेश कैसे करें ताकि एक बेहतर रिटर्न मिले और आपकी इनकम हमेशा बढ़ती चली जाए, आपकी पूंजी हमेशा बढ़ती चली जाए।
Metta's Lifestyle presents world-class hygienic stainless steel modular kitchen, vanity and wardrobe, rust-free, termite-free with soundless technology.
आइए मैं आपसे एक बात पूछता हूं, अगर मान लीजिए पैसे को लेकर आपको कोई नॉलेज नहीं है कि कहां पैसा बढ़ाया जा सकता है तो आप क्या करेंगे? साधारणतः लोग बैंक में डिपॉजिट करेंगे। आप क्या करेंगे? Bank deposit. और आपको लगता है जब बैंक डिपॉजिट करेंगे तो कोई रिस्क भी नहीं है, पैसा एकदम सेफ भी है और साढ़े तीन परसेंट चार परसेंट का ब्याज आपको मिलता रहेगा। साढ़े तीन परसेंट से साढ़े चार परसेंट का ब्याज अलग अलग बैंक अलग अलग रेशो में देता है। ये प्लस माइनस होता रहता है जैसा गवर्नमेंट डिसाइड करती है। तो ये एक सेफ Investment है। और जो समझदार लोग हैं वो क्या कहेंगे? वो कहेंगे भाई बैंक में तो डिपॉजिट करो लेकिन सिंपल डिपॉजिट मत करो, आप क्या कर दो, एफडी फिक्स डिपॉजिट कर दो। फिक्स डिपॉजिट में साढ़े पाँच से छः परसेंट का आपको इंटरेस्ट मिल जाने वाला है। अब मैं आपसे प्रश्न करता हूं, आप जो पैसा बैंक को देते हैं, आप जो पैसा एफडी में डालते हैं, बैंक उसका क्या करता है? बैंक उस पैसे को दूसरे व्यक्तियों को उधार देता है और आपसे ज़्यादा ब्याज उनसे चार्ज करता है और तभी तो वो आपको ब्याज दे पाता है। ठीक इस तरह से बैंक और भी बहुत जगह निवेश करता है। बैंक शेयर मार्केट में निवेश करता है, बैंक प्रॉपर्टी में निवेश करता है, बैंक अन्य कंपनीज में निवेश करता है, किसी की इक्विटी खरीदता है, किसी में ग्रोथ के लिए इन्वेस्ट करता है, है ना। तो जो काम बैंक करता है अगर वही काम आप भी करने लग जाएं तो शायद बैंक से ज़्यादा रिटर्न आपको मिलना शुरू हो जाएगा, या एफडी और सेफ डिपॉजिट से आपको जो इंटरेस्ट मिल रहा है उससे ज़्यादा इंटरेस्ट आपको मिलने की बहुत अधिक संभावना है, बशर्ते आपको ये पता हो कि निवेश करे कहाँ और ऐसी कौन सी जगह जहाँ पर कोई रिस्क ना हो। आज इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं कि भाई हम ऐसा क्या करें कि हमारा पैसा डूबे भी नहीं और अच्छा रिटर्न भी दे और हम सुरक्षित भी रहें। सबसे पहले no need to check stock market every time. बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि मैं अगर शेयर बाजार में इन्वेस्ट करूं तो बार बार मुझे शेयर मार्केट को देखना पड़ेगा, जिससे मेरी जॉब या मेरा बिजनेस हैम्पर होगा। वहाँ बहुत सारा समय मुझे स्टॉक मार्केट में लगाना पड़ेगा और स्टॉक मार्केट में लगाए समय के साथ साथ मुझे स्टॉक मार्केट की नॉलेज भी करनी पड़ेगी। तो पहली बात, जिस विषय पर हम बात कर रहे हैं वहां पर आपको स्टॉक मार्केट को देखना ही नहीं है और ना ही इसकी किसी तरह से नॉलेज को रिक्वायर्ड करना है, एक्वायर करना है। उसके बाद नो टाइम रिक्वायर्ड, आप ऐसा पैसा इन्वेस्ट करें कि आपका पैसा बढ़ाने के लिए दूसरे लोग रिस्पॉन्सिबल हों, तो आपको ऐसा करना है कि आपका टाइम भी रिक्वायर्ड ना हो। उसके बाद नो रिस्क, आप जो पैसा इन्वेस्ट करें वो सेफेस्ट साइड पर करें, तो आपको किसी भी तरह का कोई रिस्क भी नहीं होगा। या जीरो नॉलेज रिक्वायर्ड, आपको जो जहां निवेश करना है उसके आपको जीरो नॉलेज रिक्वायर्ड रहेगी, ताकि आप बेहतर फॉर्च्यून बिल्ड कर सकें, एक अच्छा Investment बैंक अपना तैयार कर सके। उसके लिए करना क्या है? उसके लिए करना है S I P, systematic investment plan. अब ये sip क्या है फ्रेंड्स? sip को समझने के लिए इस बात को समझ लीजिए, जिस तरह से आप बैंक अकाउंट खोलने के बाद उसमें पैसा डिपॉजिट करते हैं, ठीक उसी तरह से आपका एक डीमैट अकाउंट होता है जहां आप sip के माध्यम से हर महीने एक रेकरिंग डिपॉजिट करते हैं या रेकरिंग अमाउंट जमा करते हैं, जो हमेशा इन्वेस्ट होता रहता है, बैंक में नहीं, शेयर मार्केट में। अब ये पैसा शेयर मार्केट में कैसे इन्वेस्ट होता है? आप जिस कंपनी के अकाउंट से sip कर रहे हैं उस कंपनी में एक फंड मैनेजर होता है और उस फंड मैनेजर का काम है आपके फंड को मैनेज करना। क्योंकि sip छोटा छोटा अमाउंट आता है, आपने एक महीने में दस हज़ार रुपये डिपॉजिट किए, फिर अगले महीने में दस हज़ार की sip की, फिर अगले महीने दस हज़ार की sip की, फिर दस हज़ार की, जैसे sip आप कर रहे हैं ठीक ऐसे ही बहुत सारे लोग sip कर रहे होते हैं। तो जो फंड मैनेजर है, जिस अकाउंट में आपने sip किया है, जिस बैंक के थ्रू आपने sip किया है, जो टोटल फंड कलेक्शन हुआ है, आपका फंड प्लस बाकी सभी लोगों का फंड, जितने लोगों ने भी वहां पर sip किया हुआ है, उन सभी के फंड को इकट्ठा करके म्यूचुअल फंड बनाया जाता है। म्यूचुअल फंड्स का मतलब क्या होता है? आपके अकेले का फंड नहीं, बहुत सारे लोगों का मिला हुआ फंड, उस पूरे फंड को मिला के म्यूचुअल फंड बनाते हैं। और ये जो आपका फंड फंड मैनेजर होता है, ये एक एनालिसिस करता है, वो एक चेकिंग करता है कि भाई ये जो फंड है इसको ग्रोथ मिले। मतलब आपको सिर्फ अपनी sip करनी है और sip के माध्यम से आपका जो फंड मैनेजर है ये उसकी जिम्मेदारी बनती है उस फंड को मैनेज करना, क्योंकि जब वो फंड को मैनेज करेगा, फंड ग्रो करेगा, तो फंड पर उनको एक इंसेंटिव या कमीशन के रूप में एक फी चार्ज वो करेंगे, जो उनकी एक मेन इनकम होगी। अपनी इनकम पर काम करने के लिए फंड मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि म्यूचुअल फंड को मैनेज करे, और म्यूचुअल फंड को मैनेज करने का मतलब है आपके sip को मैनेज करे ताकि वो बेहतर रिटर्न दे। तो ये तो मतलब हुआ sip का, म्यूचुअल फंड का और स्टॉक्स का। अब आपको डायरेक्ट स्टॉक बाय नहीं करने, आप सिर्फ हर महीने एक सिस्टमेटिक तरीके से sip करते जा रहे हैं और उस sip के माध्यम से आपका फंड मैनेजर ठीक जगह पर इन्वेस्ट करता जा रहा है। और उससे पहले आपसे पूछता भी है कि भाई आपको ग्रोथ के लिए फंड इन्वेस्ट करना है, या आप रिस्क मैनेजमेंट में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, या आपको रेगुलर रिटर्न चाहिए। तो वो आपके पूरे फंड को अलग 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 तरह से इन्वेस्ट करते हैं जैसा रिटर्न आप एक्सपेक्ट करते हैं। फाइन। अब इसमें समझने वाली बात यह है कि आप जो म्यूचुअल फंड हैं, ये जो म्यूचुअल फंड्स हैं कहाँ कहाँ और इन्वेस्ट होते हैं, जैसे इंडेक्स फंड्स में। अब इंडेक्स फंड क्या है? टॉप फिफ्टी कंपनीज के ग्रुप का एक तरह से इंडेक्स बना हुआ है, जैसे निफ्टी फिफ्टी क्या बना हुआ है? निफ्टी 50। अब निफ्टी 50 क्या है? स्टॉक मार्केट की टॉप 50 कंपनीज। अब टॉप 50 कंपनीज देखिए क्या होता है कि जैसे जैसे बाजार में उतार चढ़ाव होता रहेगा, जैसे जैसे व्यापार की परिस्थिति बदलती रहेगी, बहुत सारी नई कंपनीज निफ्टी 50 में आ जाएंगी और बहुत सारी उससे आउट हो जाएंगी। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि वर्तमान में कौन सी कंपनी और भविष्य में कौन सी कंपनी होगी। आप तो इन्वेस्ट कर रहे हैं इंडेक्स फंड में, और इंडेक्स फंड क्या बताता है? निफ्टी 50 क्या चल रहा है। अब यहां पर प्रश्न ये होना चाहिए, how much return you will get, आपको कितना रिटर्न मिलेगा। कहते हैं ना कि आपने पैसा बैंक में डिपॉजिट किया, तीन साढ़े तीन का परसेंट का ब्याज मिला, आपने एफडी कर दिया, साढ़े चार से साढ़े पाँच परसेंट का ब्याज मिला। अब आपने sip कर दिया, सिस्टमेटिक Investment प्लान के थ्रू आपने इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया, अब यहाँ रिटर्न कितना मिलना चाहिए। वो कहते हैं ना कि म्यूचुअल फंड में निवेश करना व्यावसायिक जोखिम के अधीन है, म्यूचुअल फंड में निवेश करते समय दस्तावेजों को ध्यानपूर्वक पढ़े। ये बात इतनी तेजी से बोलते हैं, कई बार समझ में नहीं आती है। अगर आप स्लो मोशन में इसको सुनेंगे तो उसका मतलब ये कि म्यूचुअल फंड में या sip में निवेश करना व्यावसायिक जोखिम के अधीन है। जैसा जैसा व्यवसाय का जोखिम होगा ठीक वैसे ही समझ लीजिए आप एक बिजनेस करने जा रहे हैं। म्यूचुअल फंड में निवेश करना व्यावसायिक जोखिम के अधीन है। म्यूचुअल फंड में निवेश करते समय दस्तावेज को ध्यानपूर्वक पढ़ें, मतलब वहां बताया गया है कि इसके डॉक्यूमेंट्स हैं ना, उसको अच्छे से स्टडी करें। लेकिन पूरे विश्वास के साथ कहता हूं, अगर कोई म्यूचुअल फंड के डॉक्यूमेंट्स को पढ़ लेगा तो वो कभी इन्वेस्ट ही नहीं करेगा। यही बात बिजनेस पर लागू होती है। अगर आपके बिजनेस के if and but losses की पॉसिबिलिटीज को देखेंगे ना, आप कभी लाइफ में बिजनेस नहीं कर पाएंगे। प्रश्न ये उठता है कि आपको रिटर्न कितना मिलने वाला है। रिटर्न कितना मिलेगा, आपने कितना पैसा इन्वेस्ट किया है, पहली बात। दूसरी बात, आपने कितनी ड्यूरेशन के लिए किया, आपने कितनी समय अवधि के लिए कहा है। देखिए ध्यान रखिएगा कि पावर ऑफ compound interest हमें ये बताती है कि लॉन्ग टर्म में compound interest हमेशा मल्टीप्लाई होता है, तो डिपेंड करता है कि आप कितनी ड्यूरेशन के लिए कर रहे हैं। तीसरी इंपॉर्टेंट बात, मार्केट की कंडीशन क्या है। मान लीजिए आपने आज यहाँ पर इन्वेस्ट करना शुरू किया, आज मार्केट थोड़ी सी अप हुई, नीचे डाउन हो गई, फिर अप हुई, फिर डाउन हुई, फिर अप हुई, फिर बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई, फिर डाउन चलना शुरू, डाउनफॉल आ गया, फिर अप हुई, फिर डाउन हुई, फिर अप हुई, फिर डाउन हुई। डिपेंड करता है आपने कब खरीदा था और आपने कब बेचा है। मान लीजिए आपको जिस समय पैसे की आवश्यकता पड़ी उस समय मार्केट बहुत डाउन थी, आपने यूनिट प्राइस ये भी खरीदा था, ये भी खरीदा था, यहाँ भी खरीदा था, आपने यहाँ भी खरीदा था, यहाँ भी खरीदा था, लेकिन जब आपने बेचा तब ये प्राइस था। तो मार्केट कंडीशन पे डिपेंड करता है कि वर्तमान में और जो आप खरीद रहे हो उसकी भविष्य में मार्केट वैल्यू क्या होने वाली है। लेकिन यदि आप लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करते हैं, अगर आप कोई भी चार्ट उठा के देख लीजिए, लॉन्ग टर्म के अंदर क्या होता है कि शेयर मार्केट का ग्राफ हमेशा आपको बढ़ता हुआ दिखाई देगा। जैसे अगर आप 1981 से आज तक का ग्राफ देखेंगे ना, यहाँ से शुरू हुआ था, बढ़ा, फिर घटा, फिर बढ़ना शुरू हुआ, फिर घट गया, फिर बढ़ना शुरू हुआ, फिर घट गया, फिर बढ़ना शुरू हुआ, मतलब ये up and down, up and down मिलता जाएगा, लेकिन एट लास्ट आपको वो ग्राफ ऊपर ही मिलेगा। मतलब जो सेंसेक्स 181 से शुरू हुआ था वो आज छप्पन हजार पहुंच गया है।
है ना। इसका मतलब क्या है कि शेयर मार्केट हमेशा लॉन्ग टर्म में चाहे कितना भी बेस्ट परफॉर्म करे, कितना भी वर्स्ट परफॉर्म करे, कितना भी बेस्ट परफॉर्म करे, कितना भी वर्स्ट परफॉर्म करे, अगर आप लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपका पैसा हमेशा ग्रो करेगा। इसीलिए कितना अमाउंट आपने इन्वेस्ट किया है, कितनी ड्यूरेशन के लिए इन्वेस्ट किया है और मार्केट की कंडीशन क्या है। टॉप मोस्ट लंबे समय अवधि में, मतलब मैं बात कर रहा हूं पंद्रह से बीस साल के समय अवधि में, मार्केट की कंडीशन कितनी भी डाउन हो, जहां से आपने निवेश करना शुरू किया था वो उससे नीचे कभी नहीं आएगी, हमेशा बढ़ती हुई मिलेगी। इसीलिए लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करें। इसको मैं compound interest की पावर से भी आपको समझा सकता हूं। मान लीजिए आप केवल दस हजार रुपए पर मंथ sip करते हैं और आपको सिर्फ बारह परसेंट का रिटर्न मिलता है। अब आप कहेंगे सर बारह परसेंट का रिटर्न कहाँ मिल रहा है? आप लॉन्ग टर्म में देखेंगे तो बारह से लेकर अठारह परसेंट तक का रिटर्न जनरली शेयर मार्केट में मिल जाता है और sip में तो बहुत आसानी से मिलता है क्योंकि आप मार्केट की हर कंडीशन पे इन्वेस्ट कर रहे हैं। जब मार्केट लो थी तब भी इन्वेस्ट कर रहे हैं, मार्केट हाई थी तब भी कर रहे हैं, एवरेज थी तब भी कर रहे हैं और लॉन्ग ड्यूरेशन में आप इन्वेस्ट करते चले जा रहे हैं। तो बारह परसेंट से लेकर अठारह परसेंट का एवरेज रिटर्न है, तो मैं बारह परसेंट मान लेता हूँ। दस हज़ार रुपये जब आप हर महीने जमा करेंगे तो एक लाख बीस हज़ार रुपये आपने डिपॉजिट किए, लेकिन इस पर इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे तो नौ हज़ार तीन सौ इकसठ रुपये आपका इंटरेस्ट हो जाएगा। ये आपकी टोटल अर्निंग आने वाली है। फाइन। इसी को एवरेज आप कैलकुलेट करते जाएंगे ना, इसके लिए तरीका क्या है, आप sip कैलकुलेटर काउंट कर लीजिए। जब आप sip कैलकुलेटर निकालेंगे, अब डिपेंड करता है कि अब ये जो देख रहे हैं ना आप यहाँ फिगर, यहाँ पर क्या है कि जो investment है at the end of the every month है, मतलब आपने एक तारीख को इन्वेस्ट किया है या तीस तारीख को इन्वेस्ट किया है, in the beginning of every month किया है या at the end of the every month किया है, in the middle of every month किया है या at the end of every month किया है, ये डेट्स पर भी डिपेंड करता है। तो यहाँ पर आप जब कैलकुलेट करेंगे तो आपका जो टोटल investment है, सपोज वो पाँच साल में आठ लाख तिरतालीस हजार तीस रुपये हो गया, उसमें इंटरेस्ट कितना है दो लाख तैंतीस हजार रुपये। पंद्रह साल में इक्यावन लाख रुपये हो गया टोटल इंक्लूडिंग इंटरेस्ट, लेकिन पंद्रह साल में आपको इंटरेस्ट इस पे कितना मिला है बत्तीस लाख रुपए। यहां पर देखेंगे एक करोड़ पच्चीस साल में कितना होगा एक करोड़ इक्यानवे लाख चौहत्तर हजार तीन सौ पैंतीस रुपए, इंटरेस्ट कितना है एक करोड़ इकसठ लाख रुपए। तो आप देखेंगे कि लॉन्ग टर्म में जितना आप जाते जाते जाएंगे उतना आपको मिलने वाला रिटर्न हाई होगा। इसीलिए यह हमेशा कहा जाता है कि अगर आपको नॉलेज नहीं है ना तो या तो बैंक में एफडी करें या sip में इन्वेस्ट करें, शेयर मार्केट में ट्रेड ना करें। और अगर शेयर मार्केट में भी आप करते हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करें। किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करने से पहले उस कंपनी के बिजनेस प्लान को अच्छे से देख लें, क्या उस कंपनी के प्रोडक्ट बेहतर हैं, क्या वो कंपनी वर्तमान में अच्छा परफॉर्म कर रही है, क्या वो कंपनी भविष्य में अच्छा परफॉर्म करने की संभावना रखती है, या गवर्नमेंट कुछ ऐसी स्कीम लेके आने वाली है कि उस तरह की सभी कंपनीज तेजी से ग्रो करेंगी। अगर इन बातों को आप ठीक से ध्यान रखते हैं तो आप आसानी से शेयर मार्केट में बहुत अधिक पैसा sip के थ्रू बना सकते हैं और बिना किसी नॉलेज के बना सकते हैं।
अब यहाँ एक प्रश्न उठता है कि सर आपने कहा कि एक से पाँच साल में या पाँच से दस साल में, दस से पंद्रह साल में आप करोड़ों रुपए बना सकते हैं। तो मैंने ये नहीं कहा कि आपको सिर्फ दस हज़ार रुपये की sip करनी है, आपको एज पर योर इनकम आपको sip रेगुलर बढ़ानी भी जानी है। मतलब ऑन एन एवरेज यदि आप टेन परसेंट पर एनम अपनी sip को बढ़ा देते हैं, मतलब पहले महीने पहले साल किया आपने दस हज़ार रुपये पर मंथ, दूसरे साल किया आपने ग्यारह हज़ार रुपये पर मंथ, फिर आपने इसी एवरेज में आप बढ़ाते जाएंगे तो आपका जो टारगेटेड टाइम है उसमें आप अपने गोल को अचीव भी कर लेंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, लमसम investment भी कई बार हमारे पास आ जाती है। कहीं से आपके पास एक ऐसा फंड आया है जिसको आपको लगता है कि भाई मैं इस फंड का क्या करूं, उसको आप लमसम इन्वेस्ट कर दें। लेकिन ये डिपेंड करता है उस समय मार्केट कंडीशन क्या है। अगर उस समय मार्केट कंडीशन बहुत हाई है और आप इन्वेस्ट कर देंगे तो नंबर ऑफ यूनिट्स आपके पास कम आएंगी, और उस समय मार्केट बहुत डाउन है और जब आप इन्वेस्ट कर देंगे तो आपको मिलने वाली यूनिट ज़्यादा होंगी। तो लमसम investment कर सकते हैं आप। सपोज आपके पास पाँच लाख रुपए कहीं से एक साथ पैसा आया है तो पाँच लाख रुपए को लमसम investment में आप डाल सकते हैं, और रेगुलर जो sip कर रहे हैं वो भी करते रहें। बहुत सारे लोग क्या मिस्टेक करते हैं, इस पाँच लाख को भी आने के बाद भी इसको sip में मंथली जो उनका प्लान है उसी के अकॉर्डिंग इन्वेस्ट करते रहते हैं या इस पैसे को अपने पास रखे रहते हैं। इससे बेस्ट तरीका क्या है, मार्केट की जब बेस्ट कंडीशन आए तब आप sip में लमसम investment भी ज़रूर करें। हाँ, ये देखा गया है कि लमसम investment और सिस्टमेटिक investment, इन दोनों में अगर लॉन्ग टर्म में देखेंगे तो सिस्टमेटिक investment में रेट ऑफ रिटर्न जो है वो ज़्यादा आता है, मतलब बारह से अठारह परसेंट, और यहाँ पर भी लगभग दस से बारह परसेंट का। तो लमसम investment भी आप कर सकते हैं अगर आपके पास एक्स्ट्रा अमाउंट होता है तो। तो फ्रेंड्स ये बात बड़ा अच्छे से ध्यान से समझ लीजिएगा कि अगर आप अपने पैसे को अपने लिए काम पर नहीं लगाएंगे तो आपको हमेशा पैसा कमाने के लिए काम करना पड़ेगा। इसीलिए ज़रूरी है आज से ही अपनी लाइफ में रेगुलर सेविंग का फंडामेंटल डेवलप करें। अपने ऐसे आधारभूत सिद्धांत बना लें कि मुझे हर हालत में एक फिक्स, फिक्स अमाउंट ये मुझे इन्वेस्ट करना ही करना है। इससे रिलेटेड आपके मन में अगर कोई भी प्रश्न है ना तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर पूछें। कोई भी इंफॉर्मेटिव video मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।